हेलो फ्रेंड्स, welcome है आप सभी का Apu swadisht kitchen पे। तो फ्रेंड्स, आज लेकर आई हूँ jhalmuri, जो कि बंगाल में काफ़ी ज़्यादा प्यार से इसे खाया जाता है। अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे तो आपको लगेगा आप बंगाल में बैठकर ही बंगाल की jhalmuri खा रहे हो। तो बंगाल की jhalmuri बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग लेंगे मुरमुरा। तो एक बाउल मुरमुरा मैंने लिया है, उसमें हरी मिर्च को चॉप करके ऐड करेंगे। साथ में मैंने हरे मटर को बॉईल करके लिया है। आप इसके जगह काले चने को भी ले सकते हैं। और मैं मार्केट से लेकर आई थी नमकीन। तो ये देखिए, मैंने एक बाउल नमकीन भी ऐड किया है। तो काफ़ी चटपटा बनने वाला है फ्रेंड्स हमारा jhalmuri. तो साथ में मैंने एक आलू को बॉईल करके उसे भी ऐड किया है। अब एक प्याज को चॉप करके उसे भी ऐड करेंगे। और ये सूखी नारियल को लंबे लंबे साइज़ में मैंने कट कर लिया है। आप बंगाल में जब भी इसे खाओगे तो आपको ये सूखी नारियल दे के ज़रूर jhalmuri खिलाते हैं। ये कुछ हरे धनिया के पत्ते। साथ में हम लोग ले लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। ये सफ़ेद नमक है। अब थोड़े से हम लोग काले नमक भी ऐड करेंगे। ज़्यादा नमक ऐड नहीं करूँगी। और ये मैंने आम की चटनी बनाई थी, हमारे घर के खुद की बनाई हुई चटनी है। आप इसके जगह पे धनिया पत्ता की ग्रीन चटनी ले सकते हैं। और ये है सरसों का तेल एक चम्मच। तो अब साथ में हम लोग नींबू ऐड करेंगे। तो मैंने आधा टुकड़ा नींबू को भी निचोड़ लिया है। अब इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से ऐड कर लेने के बाद मिक्स कर लेंगे। तो इसी स्पून से मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो हमारा बंगाल का jhalmuri बनके बिल्कुल रेडी है फ्रेंड्स। अगर आपको ये jhalmuri घर में बनानी है तो आप ज़रूर बना कर ट्राई करें। आपको खाकर फीलिंग्स आएगी कि आप कोलकाता में ही बैठकर jhalmuri खा रहे हो। बहुत चटपटी सी और टेस्टी सी हमारी jhalmuri बनके रेडी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना कैसी लगी ये jhalmuri recipe. Thanks for watching.